नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्रीश और स्वागत करता हूं आपका आज की इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं the all new mahindrascorpio-N के बारे में। तो काफ़ी टाइम से जो हम इसका इंतज़ार कर रहे थे कि कब आखिरकार ये लॉन्च होगी, तो आखिरकार ये जो गाड़ी है लॉन्च हो ही गई है। और लॉन्च होने के साथ साथ जो हमको जितनी एक्सपेक्टेशन थी ना, वो इस गाड़ी ने पूरी ऑल ओवर जो है पूरी करी है। गाड़ी आप देखोगे एक नज़र में आपको पसंद आ जाएगी। ऐसी गाड़ी है स्कॉर्पियो में जहाँ हम बोलते थे कि यार कंफर्ट का कहीं लैग होता है, वो कंफर्ट जो है इसके अंदर भरपूर मात्रा में डाल दिया गया है। जहाँ पे हम बोलते थे यार फीचर्स के अंदर थोड़ा बहुत जो है लैग होता है, क्योंकि काफ़ी टाइम से जो है आ रही थी और फ्यूचर स्टिक गाड़ी जो है हम इस सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा देख रहे थे, लेकिन जो है कहीं ना कहीं हम अगर बात करें तो कहीं ना कहीं हमको इस ये कमी खिलती थी कि यार जो एडवांस फीचर आ रहे हैं ना, ये गाड़ी में आपको देखने को नहीं मिलते, जो गाड़ी के अंदर आपको भरपूर मात्रा में देखने को मिल जाते हैं।
तो गाड़ी की सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव चीज़ की अगर बात कर लेना तो यहाँ पे जो आपको प्रोजेक्टर के साथ साथ हाई बीम में जो है एलईडी सेटअप देखने को मिलने वाला है। साथ ही साथ अगर बात करें यहाँ पे इसके फॉग लैम्प के बारे में तो वो भी जो आपको प्रोजेक्टर के अंदर दिया हुआ है। साथ ही साथ ये जो डी कट के अंदर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये गाड़ी का डीआरएल है जो गाड़ी को बहुत ही ज़्यादा गजब की लुक देता है। गाड़ी के अगर ग्रिल की बात करें ना तो टू बी वेरी ऑनेस्ट यहाँ पे अल्टोरस जी फोर की आपको पूरी पूरी याद दिलाएगा और उसका जो है आपको यहाँ पे फील देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पे अगर गाड़ी के टेल लैम्प्स वगैरह की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया जो है आपको टेल लैम्प्स देखने को मिलता है। कहीं ना कहीं जो है वॉल्वो एक्स सी नाइन्टी की भी आपको याद दिला सकते हैं। यहाँ पे एड्रेनॉक्स की आपको बैजिंग देखने को मिल जाती है और बढ़िया सा जो है क्रोम फिनिश आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो ऑल ओवर थर्ड रो तक जो है आपका कवर कर रहा है। साथ ही साथ अगर बात करें यहाँ पे अगर इस लाइटिंग के बारे में तो यहाँ पे डेफिनेटली जो है आपको वॉल्वो एक्स सी नाइन्टी की याद आने वाली है। और अगर बात करें तो कहीं ना कहीं पुराने वाली स्कॉर्पियो से जो है ये इंस्पायर्ड देखने को लग रहा है। यहाँ पे जो है इसमें इंडिकेटर भी जो है ना वो आपको एलईडी में देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जो बढ़िया सा जो है आप जब लाइट ऑन करेंगे तो बढ़िया सी जो है यहाँ पे लाइट चलेगी जो कि एलईडी के अंदर होगी। उसके बाद में अगर यहाँ पे बात कर ले तो, तो आपको हाई स्टॉप टेल लैम्प देखने को मिल जाता है। उसके साथ अगर बात करें तो वाइपर और डिफॉगर भी आपको इसी में देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो आपको गाड़ी की बैक लाइट दे रखी है और गाड़ी के अंदर पूरे आपको क्रोम लाइनिंग रनिंग मिलती है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। और यहाँ पर आपको जो कोई भी कॉस्ट कटिंग जो है पार्किंग सेंसर्स में नहीं करी गई है। यहाँ पे आप बढ़िया आपको चार पार्किंग सेंसर देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ आपको पीछे जो है टोइंग हुक भी देखने को मिलता है। नंबर प्लेट के लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ी स्पेस छोड़ रखी है और बढ़िया सा यहाँ पे आपको महिंद्रा का लोगो देखने को मिलता है। यहाँ पर भी जो है आपको बूट खोलने के लिए जो है रिक्वेस्ट सेंसर दे रखा है और रिक्वेस्ट सेंसर को पुश करने के बाद जो है अगर गाड़ी के थर्ड रो में आते हैं तो यहाँ पे आपको एक डिमेरिट देखने को मिलता है कि यहाँ पर जो है आपको गाड़ी के अंदर थर्ड रो के अंदर कोई भी एसी का वेंट नहीं दिया, जो कि काफ़ी ज़्यादा जो है एक डिसअपॉइंटिंग फैक्टर हो सकता है और सफोकेटिंग भी हो सकता है। काफ़ी ज़्यादा गर्मी जैसे राजस्थान की पचास डिग्री के अंदर, हालांकि जो है लाइटिंग वगैरह का पूरा प्रॉपरली अच्छी तरीके से ध्यान रखा है। गाड़ी के अंदर वेंटिलेशन की कोई दिक्कत नहीं होगी। गाड़ी के अंदर हर जगह से आपको प्रॉपरली जो है एक एरी एरीनेस सी फील होगी। साथ ही साथ अगर बात करें तो बढ़िया से लाइटिंग वगैरह भी प्रोवाइड कराई गई है। और ये जो है हैंडल वगैरह भी हैं, अच्छे तरह प्रोवाइड कराए गए हैं। सीटें अगर बात कर ले थर्ड रो की तो पहले से काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल हो गई है। एकदम गद्देदार सीट आपको यहाँ पे बढ़िया देखने को मिलती है, जिसका बढ़िया सा एक फोम वगैरह देखने को मिलता है। हालांकि अगर इसको फोल्ड करते हैं, ऐसे करके इसको यहाँ पे फोल्ड कर सकते हैं, तो थर्ड रो में आपके पास कोई ज़्यादा स्पेस बचती है नहीं। एक ही गाड़ी का डिमेरिट हो गया, क्योंकि देखो सीट अगर पूरी अपन फोल्ड कर देंगे ना, ये जो है ये और तरीके से भी फोल्ड हो सकती है। इसको एक और बार जो है अपन वहाँ पे पुश कर सकते हैं, फिर जो है आपको थोड़ा बहुत स्पेस वगैरह मिल जाए। लेकिन ऐसे अगर थर्ड रो की बात करें तो यहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट का आपको सॉकेट देखने को मिलता है, कप होल्डर वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। उसके साथ साथ अगर बात करें तो आपको स्पेस वगैरह की कोई ऐसी ज़्यादा बैठने में प्रॉब्लम होने नहीं वाली। हालांकि अगर सात जने अगर गाड़ी के अंदर बैठ गए तो आपको सामान रखने में डेफिनेटली जो है दिक्कत होने वाली है। यहाँ पे गाड़ी के अंदर एस आर एस एयरबैग पूरी ऑल ओवर गाड़ी के अंदर दिए गए हैं। गाड़ी के अंदर आपको टोटल जो है छः एयरबैग्स यहाँ पे दिए हुए हैं, तो सेफ्टी का महिंद्रा ने बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से ध्यान रखा है। फिर यहाँ पे अगर बात कर ले तो बढ़िया सा जो है आपको बूट देखने को मिलता है। उसके साथ आपको यहाँ पे हैंडल देखने को मिलता है जो कि क्रोम के अंदर है। क्रोम ये जो है आपका शाइनिंग वाला क्रोम नहीं है, सिल्वर फिनिश आप इसको कह सकते हैं, प्रॉपर्ली क्रोम नहीं कह सकते। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको कंपनी फिटेड ही गाड़ी के बूट के ऊपर स्पॉइलर देखने को मिल जाता है और यहाँ पे बढ़िया सी SCORPIO-N की बैजिंग देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा जो है डिज़ाइन के ऊपर सूट करती है। और ये जो ग्रीन कलर जो गाड़ी का आया है ना, ये गाड़ी देखने के अंदर इतनी ज़्यादा बल्कि, इतनी ज़्यादा बड़ी बड़ी देखने को लग रही है ना। वैसे बता रहा हूँ, अगर पीछे से अगर आप इसकी लाइट वगैरह देखोगे ना, कहीं ना कहीं वोल्वो एक्सी नाइन्टी की डेफिनेटली आपको जो है ये याद दिलाएगी। और पूरी आपको यहाँ पे नीचे की तरफ ब्लैक कलर की क्लैडिंग देखने को मिलती है, जिससे आपकी mahindrascorpio जो है और भी ज़्यादा बल्कि लगेगी और ऑफ रोडिंग करते वक्त जो है आपके छोटे मोटे कंकर पत्थर से भी आपकी गाड़ी को प्रोटेक्ट कर लेगी। फिर यहाँ पे टायर साइज वगैरह की बात कर ले तो एम आर एफ का टायर यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है। Two forty five, sixty five R seventeen inch के जो है यहाँ पे आपको टायर देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलते हैं। और अगर बात कर ले यहाँ पे ऑटोमेटिक के बारे में तो अट्ठारह इंच के यहाँ पे आपको अलॉय के साइज़ देखने को मिलेंगे। अब गाड़ी के अगर फ्रंट लुक की बात करें ना तो देखो गाड़ी बहुत ज़्यादा देखने में सुंदर लगती है। हाई बीम और लो बीम की बात कर लेना तो अगर रात को आप इस लाइट को जलाओगे तो पूरा चकाचौंध मचा देगी, इतनी ज़्यादा बढ़िया जो है इसकी लाइटिंग यहाँ पे दे रखी है। उसके बाद में अगर डी कट के जो है डी आर एल की बात करें ना तो ओ हो हो भाई, ये जो है ना गाड़ी के सामने एक बहुत बढ़िया सा जो है ना एक लुक प्रोवाइड आपको करवाते हैं। कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा मस्कुलर जो है आपको लुक प्रोवाइड कराते हैं। बोल्ड जो है गाड़ी देखने में काफ़ी ज़्यादा लगती है। और लैडर ऑन फ्रेम है, सबसे बड़ी बात है कि गाड़ी के अंदर फोर बाय फोर तो ऑफर हो ही रहा है, जो कि इस सेगमेंट के अंदर किसी भी गाड़ी के अंदर आपको फोर बाय फोर नहीं देखने को मिलेगा। साथ ही साथ अगर बात करें ना फोर बाय फोर के साथ यहाँ पे आपको जो है बॉडी ऑन फ्रेम ऐसी हुई देखने को मिल रही है, जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बात है इस रेंज के अंदर। गेट के लुक की अगर बात करें ना तो यहाँ पे आपको डुअल टोन के अंदर गेट देखने को मिलता है। ऊपर की तरफ आपको जो है प्लास्टिक देखने को मिलती है। यहाँ ट्विटर प्लेसमेंट यहाँ पे करा गया है और क्रोम के जो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, ये क्रोम ना होके एक तरह की सिल्वर फिनिश आप कह सकते हैं। यहाँ पे जो है आपको मिरर खोलने के लिए पियानो फिनिश देखने को मिलने वाला है। बढ़िया सी स्टिचिंग यहाँ पे देख रखी है लेदर लाइट की, जो कि इसको काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम देखने में बनाती है। और एक कमाल की फैक्ट बात बताऊँ, ये जो है ऑटो अप और ऑटो डाउन यहाँ पे आपको देखने को मिरर मिल जाएगा, ड्राइवर साइड वाला भी मिल जाएगा और को पैसेंजर वाला भी जो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा एक यहाँ पे जो महिंद्रा ने टच दिया है। उसकी बात करें तो बहुत ज़्यादा बढ़िया देखने को लगता है। यहाँ पे बॉटल होल्डर वगैरह देखने को मिल जाते हैं। स्पीकर की प्लेसिंग जो है आपको यहाँ पे स्पीकर देखने को मिल जाएंगे। गाड़ी के अंदर जो है टोटल आपको 12 स्पीकर दे रखे हैं। स्पीकर सिस्टम की बात करें तो सोनी का यहाँ पे स्पीकर सिस्टम देखने को मिलता है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आपको देखने में लगता है। ग्रैब हैंडल यहाँ पे आपको दे रखा है जिससे आप गाड़ी में चढ़ के आराम से बैठ सकते हैं। फिर यहाँ पे अगर गाड़ी की लुक की बात करूँ, यहाँ पे ग्लोव बॉक्स के अंदर आपको व्हाइट कलर की लाइट मिलती है और ग्लोव बॉक्स जो है गाड़ी का चिल्ड है, तो कोई बॉटल वगैरह रखो तो जो है ठंडी रहेगी। यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पे ऑटोमेटिक गियर आपको देखने को मिलता है। गियर की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया फिट एंड फिनिश आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। एसी के वेंट्स भी जो है प्रॉपरली प्लेस्ड गाड़ी के अंदर कर रखे हैं। फिर अगर बात करें तो यहाँ पे आपको बढ़िया सा पियानो फिनिश के अंदर जो है बटन वगैरह देखने को मिल जाते हैं और पूरा कंसोल ही जो है ना ये आपको एक तरीके से जो है लैंड क्रूज़र की याद दिलाता है और लैंड क्रूज़र वाला पूरा फील जो है ना गाड़ी के अंदर वो दे भी रखा है। इतनी चौड़ी चौड़ी जो अंदर से गाड़ी आपको देखने को लगती है। ये जो बढ़िया सी यहाँ पे क्रोम लाइनिंग जा रही है ना, बहुत ही ज़्यादा गाड़ी को जो है प्रीमियम बना देती है। उसके साथ साथ यहाँ पे स्टिचिंग वगैरह की बात कर ले वो भी बहुत बढ़िया। और जो ये बटन वगैरह दे रखे हैं ना, सबसे बड़ी बात ये है कि ये काफ़ी ज़्यादा जो प्रीमियम देखने को लगते हैं। यहाँ स्कॉर्पियो की बैजिंग देखने को मिलती है और अगर इसको जैसे आप गेट वगैरह खोलेंगे तो गेट में एक भारीपन सा देखने को लगेगा, ऐसे हल्का हल्का नहीं लगता, एकदम टफ सा एकदम बढ़िया सी आपको वो दे रखी है जो आपको बढ़िया सा फील आता है। यहाँ पे आपको वायरलेस जो है कार प्ले भी देखने को मिल जाता है और एंड्रॉयड ऑटो भी देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ वायरलेसली आप अपना फ़ोन भी चार्ज कर सकते हैं। पैसेंजर एयरबैग को जो आप यहाँ से जो है देख सकते हैं ऑन है ऑफ है। फिर साथ साथ आपको यूएसबी की पोर्ट भी देखने को मिलती है और फास्ट चार्जिंग के लिए आपको यहाँ पे केबल भी देखने को मिल जाती है। यहाँ रियर के अंदर भी जो है आपको बढ़िया सा एसी देखने को मिल जाता है और उसके कंट्रोल्स भी यहाँ पे आपको साथ के साथ दे रखे हैं, जो कि काफ़ी एक बढ़िया सी चीज़ है। और यहाँ पर आपको जो है पीछे वाली सीट की भी अगर बात करें तो पियानो फिनिश के अंदर तो आपको ट्रीटमेंट देखने को मिलता ही है, उसके साथ साथ आपको लेदराइट टच भी देखने को मिल जाएगा। कैबिन के अंदर लाइटिंग वगैरह की कोई दिक्कत नहीं है, आपको भरपूर मात्रा में लाइट वगैरह देखने को मिल जाती है। और आप कहीं पर भी टच लगाएंगे ना, कहीं पर भी आप हाथ लगाएंगे, आपको बढ़िया सा कहीं से भी ऐसे नहीं लगेगा कि यार कहीं से कोई क्वालिटी के अंदर कॉम्प्रोमाइज़ करा है। बढ़िया हर जगह आपको क्वालिटी दी गई है, भले ही वो सीट कवर हो, भले ही वो आपको यहाँ पे स्विच वगैरह हो या फिर भले कोई सी भी चीज़ हो, बढ़िया फिट एंड फाइन आपको क्वालिटी यहाँ पे देखने को मिलेगी। जो है आपको यहाँ पे जो बटन वगैरह भी देखेंगे ना, वो भी आपको बढ़िया एल्यूमिनेटेड देखने को मिलेंगे। उसके साथ साथ पियानो फिनिश में काफ़ी ज़्यादा रिच फील जो है आपको यहाँ पे वो करवाते हैं। तो इसलिए अगर आप इस गाड़ी के अंदर साढ़े सत्रह अट्ठारह लाख रुपए भी खर्च करो ना, तो भी तो मोस्ट वैल्यू फॉर मनी गाड़ी अभी तक आप ये इसको कंसिडर कर सकते हो। और मैं फिर बता रहा हूँ, फ्यूचर के अंदर आपके डेफिनेटली जो है प्राइस यहाँ पे बढ़ने वाले हैं। फिर अगर बात कर ले, यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक जो है हेडलैम्प्स देखने को मिल जाएंगे और ऑटोमेटिक ये जो वाइपर देखने को मिल जाएंगे। बहुत ही बढ़िया जो है वाइपर के कंट्रोल भी आपको देखने को मिल रहे हैं। और अगर नॉब की बात करें ना, तो नॉब लाइटिंग का भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया प्रीमियम आपको देखने को मिलने वाला है। फिर अगर यहाँ पे बात करें तो ये जो बटन वगैरह दे रखे हैं ना, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया फिट एंड फिनिश क्वालिटी की जो है इनकी बात कर लें तो बढ़िया है। यहाँ पे जो आपको बीच में हैंडरेस्ट देखने को मिल जाता है, जिसमें इतनी ज़्यादा कोई स्पेस आपको देखने को नहीं मिलती, लेकिन जैसा भी है ठीक है, बढ़िया काम चलाने लायक है। यहाँ पे जो है क्वालिटी वगैरह की बात करें तो बढ़िया फिट एंड फिनिश और क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है। सोनी की सिस्टम आपको देखने को मिलता है और यहाँ पे सोनी की बैजिंग भी जो है यहाँ पे देखने को मिलती है। यहाँ पे I R V M गाड़ी का ऑटो डिमिंग नहीं है, तो काफ़ी ज़्यादा एक डिसअपॉइंटिंग फैक्टर ये है। सनरूफ गाड़ी के अंदर दे दी गई है। इलेक्ट्रॉनिक सीट एडजस्टेबल आपको यहाँ पे SCORPIO-N के अंदर देखने को मिलने वाला है, जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने में लगता है। यहाँ पे सनशेड के अंदर आपको दोनों सनशेड के अंदर लाइट प्रोवाइड कराई गई है। काफ़ी अच्छा टच जो है महिंद्रा की तरफ से ही है, इसमें कोई कॉस्ट कटिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी। फिर रियर सीट की बात करें ना तो बहुत ही ज़्यादा देखो कितनी ज़्यादा कंफर्टेबल सीट आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है और किस तरीके का व्यू यहाँ पे आपके आ रहा है। देखो, देखो किसी को डी सेगमेंट की गाड़ी लगे या ना लगे, लेकिन अंदर के अगर इंटीरियर की बात करें ना तो डेफिनेटली यहाँ पे डी सेगमेंट की गाड़ियों को ये फीचर्स, कैपेबिलिटी और इंटीरियर लुक्स के अंदर डेफिनेटली यहाँ पे मात देती है और काफ़ी ज़्यादा देखने में प्रीमियम और बढ़िया आपको इंटीरियर देखने को मिलने वाले हैं। तो ये सब जो वीडियो थी ये हमारी SCORPIO-N के बारे में थी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही किसी अगली वीडियो के अंदर, जब तक अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित चलिए, धन्यवाद। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।